श्री गणेशाय नमः। नमस्कार दोस्तों, ये राशिफल है पाँच, छः और 7 नवंबर 2020 का कुम्भ राशि के लिए। जी हाँ, कुम्भ राशि का पाँच, छः और 7 नवंबर 2020 का राशिफल। दोस्तों, ये राशिफल चंद्र राशि पर आधारित है। चंद्रमा मन का कारक है। हमारे मन में जो भी उतार चढ़ाव आते हैं वो चंद्रमा की स्थिति ही लेकर आती है और उस वजह से हम हमारे जीवन में बदलाव महसूस करते हैं। तो चलिए देखते हैं पाँच, छः और सात तारीख को चंद्रमा आपके लिए किस तरह के परिणाम लेकर आ रहे हैं, आपका राशिफल इन दिनों में कैसा रहेगा। चलिए दोस्तों, सबसे पहले जानते हैं पाँच और छः तारीख ये दो दिन आपके लिए कुम्भ राशि वालों के लिए कैसे रहने वाले हैं।
चंद्रमा आपकी कुंडली के पांचवें स्थान में रहेंगे। जी हाँ, पांचवें भाव में चंद्रमा के होने से ये आपके लिए सबसे बेहतरीन समय होगा। चंद्रमा के पांचवें भाव में होने से आप काफ़ी अच्छा प्रदर्शन कर पाओगे। इस समय में आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत रहेगी, खर्चे कम होंगे और इनकम ज़्यादा होगी। मन प्रसन्न रहेगा, कोई टेंशन नहीं होगा। सुबह से ही आप जोश में रहोगे, उत्साह में रहोगे। इस समय में आपके रुके हुए सारे पेंडिंग काम पूरे हो जाएंगे। आपको पारिवारिक सुख मिलेगा। पिता का सपोर्ट भी विशेषकर इस समय में आपको मिल रहा है। इस समय में आपके बिजनेस में उन्नति दिखेगी। आर्थिक स्थिति और मजबूती की ओर बढ़ेगी। उधार दिए हुए या अटके हुए जो पैसे हैं वो आपको वापस मिल सकते हैं। अटके हुए काम पूरे करने के लिए समय काफ़ी अच्छा है। दाम्पत्य जीवन में मधुरता रहेगी। घर में खुशनुमा माहौल रहेगा। इस दिन फैमिली के साथ समय व्यतीत करना काफ़ी अच्छा रहेगा। आप भी खुश होंगे और आपके फैमिली वाले भी काफ़ी खुश रहेंगे। किसी तरह का टेंशन या प्रेशर इस दिन आप पर नहीं रहेगा। अच्छे समय का अच्छा फायदा ज़रूर उठाएं। लव लाइफ में अपने पार्टनर को खुश करने के लिए समय अच्छा है। पार्टनर के साथ आप समय व्यतीत कर सकते हैं। लाइफ के बारे में मिलकर कोई अच्छा डिसीजन भी ले सकते हैं। आज खर्चे नहीं होंगे लेकिन आय अच्छी रहेगी। स्टूडेंट्स के लिए भी समय अच्छा है। अपनी पढ़ाई पर पूरा फोकस रखें और अच्छे समय का पूरा लाभ उठाएं। ये समय आपकी पढ़ाई के लिए भी इम्पोर्टेंट है और समय आपके लिए अच्छा भी है, तो पूरा लाभ जरूर उठाएं, जम के पढ़ाई करें, अच्छे रिजल्ट्स जरूर आएंगे। आज आपको स्वास्थ्य भी परेशान नहीं करेगा, पुरानी परेशानियों में भी सुधार दिखेगा। ये समय सरकारी कामों को पूरा करने के लिए उपयुक्त है। सारे सरकारी काम इस वक्त पूरे हो जाएंगे। इस समय में सरकार की तरफ से मान प्रतिष्ठा मिल सकती है। जो लोग राजनीति में हैं उनके लिए ये दिन काफ़ी शुभ रहेगा। इस समय अचानक से धन की प्राप्ति भी होने के योग बन रहे हैं। यानी जो लोग शेयर्स में इन्वेस्ट करते हैं उन्हें मुनाफा हो सकता है। इस समय में गुप्त धन मिलने के भी योग बन रहे हैं। हो सकता है कोई लकी ड्रॉ या इनाम, इसमें भी आपको कोई फायदा हो जाए। इस समय में आप काम करने के नए जरिए भी खोज पाएंगे। इस दिन आपकी बुद्धि तीव्र गति से काम करेगी। यात्राओं के लिए भी ये समय अच्छा है। यात्रा पर जाते हैं तो यात्राएं लाभकारी रहेगी। आपके बिजनेस के लिए, प्रोफेशन के लिए अगर आप यात्रा करते हैं तो वो आपको काफ़ी लाभदायक रहेगी। वहां से आपको धन कमाने का भी मौका मिल सकता है। निवेश करने के लिए और कोई महत्वपूर्ण निर्णय के लिए भी समय अनुकूल है।
इस दिन आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। डेली एक्टिविटी शुरू रखें, योगा करें, प्राणायाम करें, सुबह का टहलना जारी रखें, अपने डाइट पर ध्यान दें, खुद भी स्वस्थ रहे और आपके अपनों को भी स्वस्थ रखें। इस दिन लाल रंग का इस्तेमाल करना आपके लिए अच्छा रहेगा और एक अंक इस दिन आपके लिए लकी साबित हो सकता है।
चलिए दोस्तों, अब जानते हैं 7 तारीख का दिन आपके लिए कैसा रहेगा।
दोस्तों, इस दिन चंद्रमा आपकी कुंडली में छठे भाव में रहेंगे। इस दिन आपका व्यापार, जॉब जैसे है वैसे चलते रहेंगे। किसी तरह का नुकसान तो नहीं होगा, लेकिन फायदा भी होने की संभावना कम है। निवेश करने के लिए समय जोखिम भरा रहेगा। सामान गुम हो जाना या चोरी होने की संभावना ज्यादा है, विशेषकर यात्रा के दौरान। तो यात्रा के दौरान अपने सामान का विशेष ख्याल रखना पड़ेगा। यात्राएं इस समय में करना ठीक नहीं रहेगा। अगर ज्यादा जरूरत नहीं है तो यात्राएं ना करें। मैरिड लाइफ में इस दिन तनाव भरी स्थितियां उत्पन्न हो सकती है। शांति बनाए रखे। घर परिवार में किसी बात पर मतभेद होने की संभावना रहेगी। ग्रहमान खराब तो नहीं है, लेकिन अच्छा भी नहीं कहा जा सकता। स्थितियां सामान्य बनी रह सकती है। अगर आप विदेश में व्यापार या जॉब करते हैं तो आपके लिए समय काफी अच्छा रहेगा। विदेश से धन कमाने के लिए भी समय अच्छा रहेगा। अगर लव लाइफ की बात करें तो लव लाइफ के लिए समय सामान्य रहेगा। किसी को प्रपोज करने के लिए, प्यार जताने के लिए समय अनुकूल नहीं है। अपने परिवार से शादी के लिए अनुमति लेनी है तो ये दिन ठीक नहीं रहेगा। थोड़ा सचेत रहे, शांत रहे, जीवन को एंजॉय करने की कोशिश करते रहे। अगर स्वास्थ्य की बात करें तो स्वास्थ्य के लिए समय अनुकूल नहीं है। कोई बड़ी परेशानी तो नहीं होगी। जो लोग पहले से बीमार हैं उन्हें सेहत का ख्याल रखना होगा। सेहत से संबंधित छोटी मोटी परेशानियां इस समय में सता सकती है। दोस्तों, इस दिन परेशानियां, नुकसान या स्वास्थ्य से जुड़ी परेशानियां आपको सताए तो मंदिर जाकर भगवान का दर्शन जरूर करें और एक रुपए का सिक्का मंदिर के मुख्य गुल्लक में जरूर डालें। आपके अच्छे के लिए भगवान से प्रार्थना करना ना भूलें। और इस दिन चंदन या केसर का तिलक अपने माथे पर जरूर लगाएं। हमारा स्वास्थ्य काफी हद तक हमारी आदतों पर निर्भर होता है। अगर आप एक्सरसाइज, योगा करते हैं, सुबह टहलने जाते हैं, अपने स्वास्थ्य के अनुरूप डाइट प्लान बनाकर उसे अच्छे से निभाते हैं तो सेहत से जुड़ी परेशानियां आने की संभावनाएं काफी कम हो जाती है और इम्यूनिटी बढ़ने से मौसमी बीमारियों का खतरा भी नहीं सताता। तो दोस्तों, खुद को स्वस्थ रखने की कोशिश जरूर करें। इस दिन हरे रंग का इस्तेमाल करना आपके लिए अच्छा रहेगा और 5 अंक इस दिन आपके लिए लकी साबित हो सकता है। दोस्तों, ये राशिफल चंद्र राशि पर आधारित है। कभी-कभी हमारी पर्सनल कुंडली में बाकी ग्रहों की पोजीशन कुछ इस तरह की होती है कि आपके राशिफल परिणाम में बदलाव दिख सकता है, इसलिए राशिफल को एक मार्गदर्शन के तौर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा।
दोस्तों, इस वीडियो को लाइक करें और अगर आप नवंबर 2020 का कुम्भ राशि का राशिफल जानना चाहते हैं तो इस वीडियो में आगे वो बताया गया है।
श्री गणेशाय नमः।
नमस्कार दोस्तों, ये राशिफल है नवंबर 2020 का कुम्भ राशि के लिए। जी हाँ, कुम्भ राशि का नवंबर 2020 का राशिफल। दोस्तों, इस राशिफल में हम जानेंगे नवंबर महीने में कुम्भ राशि के लिए आपका कामकाज का क्षेत्र, आपकी प्रोफेशनल लाइफ जो है वो कैसे रहने वाली है, आपकी आर्थिक स्थिति कैसे रहेगी, नवंबर महीने में आपका स्वास्थ्य कैसा रहेगा, नवंबर में आपकी लव लाइफ और मैरिड लाइफ कैसे रहेगी। साथ ही दोस्तों देखेंगे कि नवंबर में आपकी फैमिली लाइफ कैसे रहने वाली है और लास्ट में एक छोटा सा उपाय जानेंगे वो आप इस महीने कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं नवंबर 2020 का कुम्भ राशि का राशिफल। दोस्तों, इस महीने चार ग्रह सूर्य, शुक्र, बुध और बृहस्पति राशि परिवर्तन करेंगे। इन ग्रहों के राशि परिवर्तन की वजह से आपके नवम, दशम और द्वादश भाव सक्रिय अवस्था में रहने वाले हैं और इन्हीं भावों के कारकत्वों के हिसाब से आपको फलों की प्राप्ति होगी। दोस्तों, नवम भाव काल पुरुष की कुंडली में धनु राशि का होता है और इससे हम धर्म और पिता के साथ आपके संबंधों पर विचार करते हैं। दशम भाव जो होता है वो काल पुरुष की कुंडली में मकर राशि का होता है और इससे आपके कर्मों के बारे में विचार किया जा सकता है। वही कुंडली में जो द्वादश भाव है मीन राशि का होता है और इससे विदेश यात्राओं और हानि के बारे में विचार किया जा सकता है। दोस्तों, इस महीने यानी नवंबर महीने में कुम्भ राशि के लिए करियर के क्षेत्र में आपको सामान्य रिजल्ट मिल सकते हैं। हालांकि कुम्भ राशि के कुछ जातकों को इस साल विदेश जाने का मौका भी मिल सकता है। दोस्तों, आर्थिक पक्ष में सुधार करना चाहते हैं तो आपको सोच समझकर पैसा इस महीने खर्च करना होगा। जी हाँ, पैसा खर्च करते वक्त आपको बहुत ज्यादा ध्यान देने की जरूरत रहेगी। इस माह आपको अपने पिता के स्वास्थ्य पर भी विशेष ध्यान देने की जरूरत है, क्योंकि उन्हें कोई स्वास्थ्य परेशानी होने की संभावना रहेगी। तो आइए सब विस्तार से जानते हैं। सबसे पहले जानते हैं आपकी प्रोफेशनल लाइफ, आपका कार्यक्षेत्र नवंबर 2020 में कैसा रहने वाला है। दोस्तों, अगर प्रोफेशनल लाइफ की बात करते हैं, कार्यक्षेत्र की बात करते हैं, तो ये माह आपके लिए सामान्य रहने की उम्मीद है। इस महीने आप अपने सहकर्मियों के साथ बहुत अच्छे से व्यवहार करेंगे, जिसके कारण सहकर्मियों से आपकी मित्रता बढ़ेगी। आपके जो जूनियर्स हैं उनको भी आप काम के सिलसिले में कोई भाषण दे सकते हैं। आपका जो स्पष्ट नजरिया इस महीने रहेगा उसे सहकर्मी पसंद करेंगे। काम के प्रति आपका जो रुझान है वो बहुत सकारात्मक इस महीने रह सकता है और उस वजह से आपका बॉस भी आपसे बहुत खुश रहेगा।
दोस्तों, अगर आप अभी तक बेरोजगार हैं तो इस महीने आपकी मेहनत रंग ला सकती है और आपको नई जॉब लगने की पूरी संभावना इस महीने बन रही है। जिन जातकों की जॉब कुछ समय पहले ही लगी है, उन्हें काम के प्रति ज्यादा एकाग्र होने की जरूरत रहेगी। चलिए दोस्तों, अब जानते हैं आपकी आर्थिक स्थिति, आपकी फाइनेंशियल कंडीशन नवंबर 2020 में कैसे रहने वाली है। दोस्तों, नवंबर महीने में कुम्भ राशि के जातकों को अपनी आर्थिक स्थिति में सुधार लाने के लिए मेहनत करनी होगी। जी हाँ, मेहनत तो आपको इस महीने करनी ही होगी। इस महीने आपको खर्चों पर लगाम लगाना भी बहुत ज्यादा जरूरी रहेगा। बचत करने के लिए अच्छा बजट प्लान आपको बनाने की जरूरत पड़ेगी। अगर आपको लगता है कि आप बचत करने में सक्षम नहीं हो पा रहे हैं तो आपको अपने घर वालों की मदद लेनी चाहिए या अपने जीवन साथी का सहयोग लेना जरूरी रहेगा। इस महीने कुम्भ राशि के कुछ जातक अपने परिवार के साथ धार्मिक यात्रा पर भी जा सकते हैं। कुछ ऐसा विचार बन सकता है और अगर यात्रा पर जाते हैं तो वहां पर भी काफी धन खर्च होने की संभावना है। हालांकि ये यात्रा आपके लिए मानसिक रूप से बहुत सुखद रह सकती है। अगर आप काम के संबंध में किसी यात्रा पर जाते हैं, किसी ट्रिप पर जाते हैं, तो वहां पर भी धन खर्च करना पड़ सकता है। हालांकि ये पैसा आपको वापस जरूर मिलेगा, लेकिन समय लगेगा। दोस्तों, इस महीने पैतृक संपत्ति को लेकर घर के लोगों के बीच मतभेद हो सकते हैं। इन मतभेदों को दूर करने के लिए आपको घर के वरिष्ठों के साथ बैठकर बातचीत करनी चाहिए। समस्या का हल अवश्य मिलेगा, बस सकारात्मक रूप अपनाएं। नवंबर 2020 में कुम्भ राशि के लिए अगर स्वास्थ्य की बात करते हैं, सेहत की बात करते हैं, तो इस महीने आपको अपने स्वास्थ्य पर ध्यान देना होगा। जी हाँ, खासकर कान और फेफड़ों से संबंधित कुछ समस्याएं आपको इस महीने परेशान कर सकती है। इसके साथ ही आंखों में भी कुछ परेशानियां आने की संभावना है। अगर आप लैपटॉप या कंप्यूटर के सामने बैठकर काम करते हैं तो बीच-बीच में आपको अपनी आंखों को ठंडे पानी से धोना चाहिए। इससे आपके आंखों पर होने वाले बुरे असर का प्रभाव कम होगा। ये माह आपको ज्यादा तला भुना खाने या बाहर खाना खाने से भी बचना चाहिए। वाहन चलाते समय भी इस सम-, इस महीने आपको सावधानी बरतनी जरूरी रहेगी। अगर आपको पेट से जुड़ी समस्याएं हैं तो इन्हें दूर करने के लिए आपको मंडूकासन, नौकासन और प्राणायाम का अभ्यास करना चाहिए। इन आसनों को करने से आपको कई लाभ मिलेंगे। चलिए दोस्तों, अब जानते हैं नवंबर 2020 में कुम्भ राशि के लिए लव लाइफ कैसे रहने वाली है और मैरिड लाइफ कैसे रहने वाली है। दोस्तों, लव लाइफ के लिए और मैरिड लाइफ के लिए ये माह सामान्य रहने की संभावना है। इस महीने में जीवन साथी की माता के साथ आपकी कहा सुनी होने की संभावना भी रहेगी। उस वजह से घर का माहौल थोड़ा संजीदा हो सकता है।
इस महीने आपको अपने गुस्से पर काबू रखना चाहिए और ऐसी बातों को बोलने से बचना चाहिए जिससे कोई आहत हो जाए। इस राशि के कुछ जातकों को अपने जीवन साथी के साथ घूमने का मौका भी इस महीने मिलेगा, जिससे रिश्तों में नयापन आएगा। आप अपने प्रेमी या जीवन साथी के साथ इस महीने किसी धार्मिक स्थल पर घूमने भी जा सकते हैं। चलिए दोस्तों, अब जानते हैं पारिवारिक जीवन, फैमिली लाइफ नवंबर 2020 में कैसे रहने वाली है। दोस्तों, इस महीने आपको अपने पिता के स्वास्थ्य का ख्याल रखने की विशेष जरूरत है। आपके पिता के स्वास्थ्य में इस माह कुछ नकारात्मक परिवर्तन आने की संभावना है और हो सकता है कि वो आपसे अपने स्वास्थ्य के लिए परिवर्तनों के बारे में बात ना करें, इसलिए आपको खुद अपने पिता के पास जाकर उनके हाल-चाल जानने चाहिए और अगर उनको ज़रूरत है तो कोई परेशानी है तो चिकित्सक के पास उनका इलाज ज़रूर कराएं। अगर आपके छोटे बच्चे हैं तो इस महीने वो आपसे किसी कीमती चीज़ की मांग भी कर सकते हैं। आपको उनकी इस मांग को पूरा करने से पहले ये ज़रूर देख ये ज़रूर देख लेना चाहिए कि आपकी आर्थिक स्थिति पर तो इससे कुछ बुरा असर नहीं पड़ रहा। वही कुम्भ राशि के कुछ जातकों के बच्चे इस माह माता-पिता का सहयोग करने के लिए आगे आ सकते हैं। दोस्तों, कुम्भ राशि के कुछ जातक अपने परिवार के किसी सदस्य के साथ इस महीने विदेश घूमने भी जा सकते हैं। हालांकि इस यात्रा पर आपका खर्चा ज्यादा होने की संभावना है, लेकिन इससे आपको बहुत खुशी और तरोताजगी मिल सकती है। दोस्तों, चलिए अब जानते हैं एक उपाय जो इस महीने आप कर सकते हैं। दोस्तों, नवंबर 2020 में कुम्भ राशि के लोग सूर्योदय के समय श्री गणेश स्तुति का जाप करें। जी हाँ, ये जाप आपको फायदा दिला सकता है। तो दोस्तों, ये था नवंबर 2020 का कुम्भ राशि का मासिक राशिफल। धन्यवाद।